इस सकारात्मक सोच ने लोगों के लिए बहुत सारी संभावनाओं को नश्ट कर दिया है दिमाग रास्ता बनाता है लेकिन आपको कभी वहाँ लेकर नहीं जाता आपको फिर भी रहा पर चलना होता है विचारों को इतना महत्व देकर जीवन जीना बहुत नुकसान दे है ये आपको अच्छा महसूस कराएगा लेकिन ये जीवन का सबसे अच्छा समाधान नहीं है इस सकारात्मक सोच ने लोगों के लिए बहुत सारी संभावनाओं को नश्ट कर दिया है सकारात्मक सोच इस तरह से एक कविता है सकारात्मक सोच रखने वाले ने लिखी हुई एक छोटी चेडिया उड़ी आस्मान में उसका मल गिरा मेरी आँखों में लेकिन न तो मैं रो सकता हूँ न कर सकता हूँ चिनता क्योंकि मैं हूँ सकारात्मक सोच वाला बंदा भगवान का शुक्रिया और करता हूँ प्रार्थना कि भैंसों को न सिखाना उड़ना मेरी इच्छा है कि भैंसे भी उड़ें और चीज़ें इन लोगों के उपर गिरें क्योंकि अगर आप जीवन को बिल्कुल वैसा नहीं देखना चाहते हैं जैसा कि ये है तो आगे बढ़ने की संभावना ही नहीं है अगर आप जीवन को वैसा नहीं देखना चाहते हैं जैसा ये है तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे आप केवल दिमागी तोर पर फिजूल चीज़ें करते रहेंगे जो आपका मन बहलाएंगी लेकिन आपको कहीं नहीं ले जाएंगी अगर हमें इस जीवन की चिन्ता है तो ये बहुत जरूरी है कि हम इस सच को जाने कि हम वाकई हैं कहां हम तभी आगे चल सकते हैं अगर आप अपने आपको ऐसे ही भरोसा दिलाते रहें कि सब सही है, सब बढ़िया है आपको ये समझना होगा दिमाग केवल रास्ता बना सकता है ये यात्रा नहीं कराता अभी आप जाना चाहते हैं कहां? आप किसी मन चाही जगा जाना चाहते हैं ये जहां भी हो आप कहीं भी जाना चाहें पहले आप मन में सोचते हैं अच्छा मैं वहाँ जाना चाहता हूँ, योजना, पैसा, ये वो बहुत सी चीजें तो दिमाग रास्ता बनाता है, लेकिन आपको लेकर कभी नहीं जाता है अब भी आपको रास्ता चलना होता है, है कि नहीं तो अगर आप यहां बैठकर भगवान के बारे में सोचते हैं, स्वर्ग के बारे में सोचते हैं, अध्यात्म के बारे में सोचते हैं, आत्म ग्यान के बारे में सोचते हैं, ठीक है, यह रास्ता बनाता है लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता है कि अगर आपने बहुत नायाब हाईवे भी बना रखाओ जब तक आप यात्रा नहीं करते तब तक आप वहाँ नहीं पहुँचते हैं है कि नहीं? आपके पास सबसे अच्छा हाईवे है लेकिन आपने यात्रा नहीं की आपने यात्रा नहीं की और क्या ये बिकार का हाइवे है अगर कोई यात्रा नहीं करता है तो आपको समझना होगा जो आप दिमाग में करते हैं वो वास्तविक्ता नहीं है ये बस दिशा निर्धारित करता है लेकिन अभी भी आपको दूरी तय करनी है सद्धगुरू, एक बार आपने कहा था कि सकारात्मक सोच का मनोवैज्ञानिक महत्व है लेकिन अस्तित्व संबंधी कोई महत्व नहीं है क्या आप इसे विस्तार से बता सकते हैं? देखिए इन संस्कृतियों में निश्चित रूप से आपने विचार प्रक्रिया को बहुत ज़्यादा महत्व दिया है बहुत ज़्यादा मुझे लगता है पुनर जागरन काल के दार्शनिकों ने कहा है मैं सोचता हूँ इसलिए मेरा अस्तित्व है तो आपने विचारों को इस तरका महत्व दिया है लेकिन आप मुझे बताएं आप अपनी साधारन समझ से मुझे बताएं क्या सच है? क्योंकि आपका अस्तित्व है इसलिए आप सोचते हैं? या आपके सोचने से आपका अस्तित्व है? क्योंकि आपका अस्तित्व है, इसलिए आप सोचते हैं, है कि नहीं? आपने जीवन को सोचने के अलावा, किसी और तरह से नहीं जाना है इसलिए, अब आपने इसे इतना महत्वपून बना लिया है अब मेरे लिए कोई विचार नहीं है अगर मैं यहां ऐसे ही बैठ जाता हूँ मैं यहां पर दिमाग में एक भी विचार के बिना बैठूँगा इसका मतलब यह है कि मेरा अस्तित्व नहीं है मेरा अस्तित्व है पूरी तरह से अस्तित्व है चुँकि मेरा अस्तित्व इतना शक्तिशाली है तो विचार मेरे लिए बहुत छोटी सी घटना है मेरे विचार मेरे जीवन में एक छोटी सी घटना है मैं सोच सकता हूँ ऐसा नहीं है कि मैं सोच नहीं सकता मैं सोच सकता हूँ लेकिन फिर भी ये बहुत छोटी घटना है क्योंकि मेरा अस्थित्व मेरे विचारों से बहुत बहुत ज्यादा बड़ा है अभी लोग अपने विचारों को अपने अस्थित्व से बहुत ज्यादा बड़ा बनाने में लगे हुए हैं विचारों को इतना महत्व देकर जीवन को देखने का बहुत बीमारू नजर्या है शुरुआत में यह आपको रोमांच देगा क्योंकि आप विचारों से कुछ नई चीजें बना सकते हैं देखे अगर आप एक शक्तिशाली विचार पैदा करें आप कुछ चीजें कर सकते हैं आप दूसरे लोगों और परिस्थितियों पर विशेश नियंतरन रख सकते हैं यह आपको अच्छा महसूस कराएगा लेकिन यह जीवन का परम समाधान नहीं है आप दुनिया में प्रभावशाली हो सकते हैं लेकिन अपने भीतर आप अब भी एक उलजन होंगे क्या फाइदा है आप दस लोगों के आँखों में अच्छा दिखना चाहते है यह आपके जीवन के अनुभव को नहीं बदलने वाला है अगर आप यहाँ बैटकर पूरी तरह से आनंदित है यह आपके अनुभव को बदलता है कोई दूसरा आपके बारे में क्या सोचता है यह इतना महत्वपून क्यो है या आप अपने बारे में क्या सोचते है यह इतना महत्वपून क्यो है आप अपने बारे में जो भी सोचे पूरी दुनिया आपके बारे में जो भी सोचे इसका अस्तित्यो संबंधी कोई महतो नहीं है अभी आप जो भी सोच रहे हैं अस्तित्यो संबंधी इसका कोई महतो नहीं है इसका किवल मनोवैज्ञानिक महतो है हो सकता है सामाजिक महतो है लेकिन अस्तित्यो संबंधी कोई महतो नहीं है तो जब हम कहते हैं अध्यात्मिक प्रक्रिया, हम बात कर रहे हैं अस्तित्व संबंधी आयाम की, मनोवैज्ञानिक आयाम या सामाजिक आयाम की नहीं